आज का राशिफल मेश राशी घर के बड़े बुजुर्ग आपको जिम्मेदारी सौप सकते हैं अपनी जिम्मेदारियों को आप पूरी निष्ठा से निभाएंगे कमीशन से जुड़े बिजनेस में धन लाब होगा किसी पुरानी बीमारी के ठीक होने के योग बन रहे हैं व्रिशब राशी अपनी कार्य शैनी में बदलाव ला सकते हैं अपने घर के कार्यों को आज अधिक प्राथमिकता देंगे बच्चे पढ़ाई में काफी अच्छा प्रदर्शन करेंगे प्रेम संबंधों को लेकर भावुक रहेंगे घर में रिश्टिदारों का आगमन होगा मिथुन राशी आपको लोगों पर ज्यादा विश्वास नहीं रखना चाहिए पुरानी स्मृतियों को सोच मन कुछ व्यथित हो सकता है बदलते मौसम को लेकर एलरजी की समस्या होगी शाम को किसी दोस से मुलाकात हो सकती है करक राशी कारोबारी उद्देश से यात्रा करनी पर सकती है आई के नए स्त्रोत विक्सित हो सकते हैं उधार दिया हुआ धन आपको वापस मिल सकता है परिवार के लोग आपकी मदद को ततपर रहेंगे सिंग राशी आज आपकी कोई मनोकामना पूर्ण हो सकती है महत्वपूर्ण कार्य करने से पहले बड़ों की राय अवश्यले आपके आत्मविश्वास में व्रिद्धी होगी कार्यक्षेत्र में आपके विरोधी सक्रिय हो सकते है कन्या राशी नए उत्पादों की खरीद विक्री से लाब होगा पुराने मतभेदों के सुलजने की संभावना है घर में सुक्समृधी का वातावन रहेगा भावना के बजाए समझदारी से काम करें तुला राशी जॉप में बदलाफ करने से आपको बचना चाहिए अपनी प्रतिभा पर बिल्कुल भी संदेह ना करें किसी नए प्रोजेक्स में शामिल हो रही है तो उसकी पूरी जानकारी ले ले दिखावे वाले खर्चों से आपको बचना चाहिए वरिश्चिक राशी मित्रों से भरपूर सहयोग मिल सकता है विवा आदी कारे क्रमों में आ रही बाधा दूर होगी आत्म विश्वास में व्रिधी होने से मन प्रसन रहीगा मेडिकल क्षेत्र से जुड़े उद्योगों को बहुत ही शान्दार लाभ मिल सकता है पार्यक्षेत्र में आपकी लोक्प्रियता बढ़ेगी, संपत्ती के क्रेविक्रे से लाब होगा, समाज में आपका मान बढ़ेगा मकर राशी, दापत्य जीवन रोमांस और सामन जस्य से भरपूर रहेगा ओनलाइन शॉपिंग के माध्यम से कोई मंहगी सर्विस या मूल्यवान वस्तू खरीच सकते हैं परिजनों के प्रोत्साहन से आगे बढ़ने की प्रेरणा मिलेगी कुंभ राशी, समाज में आपके प्रभाव में कमी आ सकती है वाहन तीवर गती से न चलाएं परिवार के लोगों की चिंता रहेगी क्रोध और कडवी भाशा के कारण आपके अपने लोग नाराज हो सकते हैं स्वास्थिके प्रती लापरवाही न बढ़ते मीन राशी अपनी कार्य कुशलता को बढ़ाने का प्रयास करेंगे पती-पत्नी के बीच समर्पण भाव और प्रेम की भावना में व्रिद्धी होगी विवाय योग्य लोगों का विवाय तै हो सकता है यवसाय में नकदी की समस्या हल हो सकती है